दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur द्वारा जारी किए गए तीन बड़े नोटिफिकेशंस के बारे में और साथ में एक नोटिफिकेशन हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी द्वारा जारी किया गया है। तो डिटेल में इस वीडियो में हम बात करेंगे, तो बने रहिए इस वीडियो में तो दोस्तों, जो फर्स्ट नोटिफिकेशन है यहाँ पे ये आई है आपकी Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur की ओर से। तो इस वीडियो में यहाँ पे जो फर्स्ट नोटिफिकेशन है यहाँ पे आई है आपकी रोल नंबर वाइज जो है प्रोविजनली एडमिट कैंडिडेट्स के लिए जो है लिस्ट जारी की गई है और ये पोस्ट रहेगी आपकी लैंग्वेज टीचर यानी कि एलटी की पोस्ट के लिए पोस्ट कोड 919। इनका रिटन एग्ज़ाम जो है 28 नवंबर 2021 को मॉर्निंग सेशन में रखा गया है और जो एग्ज़ाम की टाइमिंग है वो 10 से 12 बजे की रहेगी और रिपोर्टिंग टाइम जो है वो सुबह के 9 बजे का रहेगा। दोस्तों, अगर आपने भी इस टेस्ट के लिए अप्लाई किया था तो आप अपनी एप्लीकेशन आईडी, अपना नाम, father husband name, roll number और एग्जामिनेशन सेंटर जो है चेक कर सकते हैं। यहाँ पे हम टोटल कैंडिडेट्स की बात करें तो इस एग्ज़ाम में जो टोटल कैंडिडेट अपीयर हुए हैं तो वो रहने वाले हैं आपके चार हज़ार नौ सौ कैंडिडेट। चार हज़ार नौ सौ कैंडिडेट जो हैं इस एलटी के एग्ज़ाम के लिए जो है प्रोविजनली एडमिट हुए हैं। नेक्स्ट जो अपडेट है वो भी H P S S C Hamirpur की ओर से जारी की गई है और यहाँ पे भी roll number wise provisionally admit candidates के लिए लिस्ट जो है जारी की गई है। तो आप यहाँ से देख रहे होंगे ये पोस्ट है आपकी सुपरवाइज़र की for state emergency operation centre. तो पोस्ट है, पोस्ट कोड जो है इसका 917 है और इसका एग्ज़ाम जो है, एग्ज़ाम होगा आपका इक्कीस को, ठीक है, 21 नवंबर को जो है इसका एग्ज़ाम होगा और जो एग्ज़ाम का टाइम है वो इवनिंग सेशन में दो से चार रखा गया है और जो रिपोर्टिंग टाइम है एक बजे का होगा। तो आप अपनी यहाँ से डिटेल एग्जामिनेशन सेंटर, अपना रोल नंबर जो है चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे हम टोटल कैंडिडेट्स की बात करें तो इस एग्ज़ाम में जो है टोटल एक सौ सैंतालीस कैंडिडेट जो है अपीयर हुए हैं, प्रोविजनली एडमिट हुए हैं 146 कैंडिडेट। जो नेक्स्ट अपडेट है वो भी H P S S C Hamirpur की ओर से जारी किया गया है और यहाँ पे भी roll roll number wise provisionally admit candidates के लिए जो है लिस्ट जारी की गई है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं ये पोस्ट रहेगी आपकी development officer sericulture post code आठ सौ छियानवे। दोस्तों, इनका एग्ज़ाम जो है 21 नवंबर 2021 को मॉर्निंग सेशन में 10 से 12 बजे का रहेगा और रिपोर्टिंग टाइम जो है 9 बजे का होगा। आप एग्जामिनेशन सेंटर, अपना रोल नंबर, अपना नाम और एप्लीकेशन आईडी चेक कर सकते हैं अगर आपने भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई किया था। दोस्तों, अगर यहाँ पे हम टोटल की बात करें तो इस एग्ज़ाम में जो टोटल कैंडिडेट अपीयर हुए हैं, प्रोविजनली एडमिट हुए हैं, दो सौ तिरसठ कैंडिडेट, टू सिक्सटी थ्री कैंडिडेट जो हैं इसमें प्रोविजनली एडमिट हुए हैं।
और ये जो अपडेट है, लास्ट अपडेट है इस वीडियो की, ये आई है आपकी हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी शिमला की ओर से जारी की गई है। और ये जो है आपकी बॉयज़ के सॉरी गर्ल्स के लिए जो है हॉस्टल लिस्ट जो है अलॉट की गई है। आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, डिफरेंट डिपार्टमेंट में अलग अलग जो है गर्ल्स के लिए हॉस्टल लिस्ट जो है यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट की गई है। तो दोस्तों आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, अगर आपके लिए भी यहाँ पे कोई अपडेट आई है तो आप यहाँ से चेक कर लेना, ठीक है। यहाँ पे हम बात करें तो इन्हें जो है यहाँ पे अपनी नवंबर 2021 से जून 2022 तक जो है इनका आठ मंथ का ये हॉस्टल रहेगा और इसकी जो है ऑनलाइन इनको फ़ीस पे करनी होगी 16 नवंबर से 20 नवंबर तक। और जो भी यहाँ पे इम्पोर्टेंट आपको डॉक्यूमेंट्स होंगे वो आपको सेंड करने होंगे, ठीक है, लेटेस्ट बाय 22 नवंबर तक। तो इसके बाद जो है अगर आप ये नहीं करते तो आपका हॉस्टल जो है वो कैंसिल माना जाएगा। तो आप डिटेल यहाँ जो है चेक कर सकते हैं। दोस्तों ये थी आज की चार बड़ी अपडेट और ये सारी अपडेट्स जो है आपको हमारे Telegram channel के ऊपर मिल जाएंगी। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया जाएगा, आप वहाँ से जो है डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दें हमारे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट किसी बड़ी अपडेट में। टिल then good bye दोस्तों।